बस किस चीज़ में एक तो ये सबसे बढ़िया तो होया है गुंडागर्दी हट गई जी।
और आ, मैं मानता हूँ आने वाले पाँच सात सालों में ये muzaffarnagar तक जाएगी।
अन्य यूपी में तो ऐसा था कि हम तक जाने में भी डर लगे था, नाका मूंदने में भी।
मरने जीने में भी आते हैं, हर काम में फर्स्ट।
और भी तमाम जैसे मुद्दे हैं, पर्चा लीक का एक बड़ा मुद्दा जिसको विपक्ष उठाता है कि अगर इतनी अच्छी सरकार है तो नौ पेपर कैसे लीक हो जाते हैं, युवाओं की नौकरी का मसला है। आप कह रहे हैं जो किया, जो कहा वो किया, दो करोड़ रोजगार का वादा था वो तो पूरा नहीं हुआ।
नहीं, वो पकड़े गए हैं और वो सजा मिलेगी उन्हें, माननीय मुख्यमंत्री ने कहा है हमारे।
सब सही कर रही है।
जैसे कुछ सही बताइए।
हाँ, जैसे ये है गुंडागर्दी थी, हमारी माता बेटी बहन बेटी सब थी, उनको कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी जाए कहीं भी आए किसी टाइम जाए कोई दिक्कत नहीं है आज लोग जब से भाजपा सरकार आई है।
अच्छा, जैसे मैं पूछूं मोदी जी के कोई पांच बड़े काम बताइए, तीन सौ सत्तर और राम मंदिर को छोड़ करके।
सबसे बड़ी बात तो है अमन चैन।
पहले नहीं था।
नहीं, पहले इतना नहीं था, गुंडागर्दी थी, किसी के पशु खुल रहे थे। एक सर्दी का सीजन,
पशु वाली बात बड़ी जबरदस्त की आपने। मैं अभी गांव में घूम रहा था,
सर्दी का सीजन आ जाता है, मेरे खुद दो पशु मेरे खुले हैं जो अंदर मकान में से खुले हैं। सर्दी का मौसम आया, दो पशु मेरे खुले, कभी उस हफ्ते पता लग रहा कि दो पशु वहाँ से खुल गए।
आपके पशु खुले, कोई कार्रवाई हुई?
हाँ जी, कोई कुछ कोई कार्रवाई नहीं हुई।
इस सरकार में कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हमारा एक बैल काट दिया गया गांव के बराबर में, मोमडनो गांव था, उसमें कोई कार्रवाई नहीं करी।
देखिए, सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर हम पेट्रोल डीजल के दाम के चक्कर में ही लगे रहेंगे तो जो इतना बड़ा विकास हुआ है, जो इतना बड़ा जो सड़कों का जाल बिछा है, ये कैसे बिछेगा? देखिए, कुछ ना कुछ तो त्याग हमें भी मोदी जी के साथ, योगी जी के साथ करना पड़ेगा।
सड़क का तो टोल टैक्स दे रहे हैं ना, उसका पेट्रोल डीजल से क्या लेना देना है?
और भी कार्य हैं जो विकास की तरक्की के लिए कर रहे हैं, और उसमें भी काफ़ी जो टैक्स हम लोग देंगे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स के रूप में, वही तो हमारे विकास में लगेगा। वो कोई अपनी जेब से थोड़ी लेके आएंगे मुख्यमंत्री जी या माननीय प्रधानमंत्री जी। तो इसलिए हमें भी उनके साथ कंधे से कंधा मिलाने का अवसर है। जो उन्होंने 2014 से जो कार्य किए, अच्छे अच्छे कार्य किए, विकास की दृष्टि से भी, सामाजिक दृष्टि से भी, तो उसमें हमें उनका पूरा पूरा सहयोग करना चाहिए।
दो सौ रुपये हो जाए पेट्रोल तो भी कोई दिक्कत है?
कोई दिक्कत नहीं है, आज 200 की जगह 250 भी हो जाए तो भी हम लेने को तैयार हैं, लेना भी चाहिए। अगर देश का, राष्ट्र का विकास हो रहा है तो हमें ये कार्य हमेशा करना चाहिए।
नमस्कार, मेरा नाम राघव है और आप Molitics देख रहे हैं। टीम Molitics की चुनाव यात्रा muzaffarnagar पहुंची है और muzaffarnagar इसलिए भी खास हो जाता है क्योंकि एक अच्छी खासी आबादी मुस्लिमों की है और कई और मामलों की वजह से muzaffarnagar चर्चा में रहता है। sanjeev balyan जो कि यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं, दो दिन पहले उनकी गाड़ी पे हमला भी हुआ, तब से muzaffarnagar और सुर्खियों में आ गया है। फिलहाल मैं एक कार्यक्रम में मौजूद हूं जो भारतीय जनता पार्टी का ही कार्यक्रम है, एक कार्यकर्ता सम्मेलन है जिसमें sanjeev balyan और केशव प्रसाद मौर्य के आने की उम्मीद थी, लेकिन फिलहाल ऐसा पता चला है कि उस कार्यक्रम में नहीं आए। तमाम कार्यकर्ता हमारे साथ हैं, इनसे ही जानेंगे। क्या नाम है आपका?
कुंवरपाल सैनी।
क्या लग रहा है इस बार, क्या मूड है muzaffarnagar की जनता का, किसके साथ है और मुद्दे क्या हैं?
बहुत अच्छा मोड़ है। sanjeev balyan जी यहाँ भारी बहुमत से विजय होंगे और विकास किया उन्होंने, विकास पे वोट मिलता है।
हम्म। क्या विकास किया है, जैसे वही जानना चाहेंगे।
हमारे क्षेत्र में हमारे क्षेत्र में रीजन रेल का विकास हुआ है, रोडें बनी है, बहुत दो हाईवे बने बड़े बड़े, तो गांव में भी बहुत अच्छे क्षेत्र में विकास हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो अच्छा विकास किया है, जो अच्छा विकास करेगा वोट उसे मिलेगा।
अच्छा।
जनता का पूरा बहुमत उनके साथ है।
अच्छा, क्या नाम, क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं आप?
भारी।
हाँ, मेरा नाम विवेक शर्मा है और यहाँ से ही आए हैं, सरधना विधानसभा क्षेत्र के हैं।
हाँ। अच्छा, क्या लग रहा है इस बार क्यों sanjeev balyan को क्यों वोट दिया जाए?
विकास के नाम पर मोदी जी ने जो विकास किया है और जो कहा है, भाई हम कहते हैं कि भाई जो कहा वो किया मोदी जी ने।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, जैसे?
जैसे राम मंदिर का निर्माण, 370 हटी और
हम्म। हम्म, हम्म। उसका muzaffarnagar से क्या लेना देना है राम मंदिर का और 370 का?
नहीं, सबका आस्था का विषय है हमारी ये। तो सभी चाह रहे थे कि राम मंदिर का भव्य निर्माण हो, वो हुआ और 370 हटी।
अच्छा। हम्म।
विकास की दृष्टि से देखें तो यहाँ सलावा गांव है 10 किलोमीटर दूर, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बन रही है पश्चिम uttar pradesh में पहली।
हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा।
आप ये देखिए, आप यहाँ से पहले 4 घंटे में दिल्ली जाते थे, आप यहाँ से गाड़ी में बैठो 1 घंटे में दिल्ली पहुँच जाओगे आप।
हाँ। हम्म।
ये विकास ही है। मेरठ के चारों तरफ आप ये हाईवे देखिए, बिजनो वो देखिए, मेरठ पौड़ी मार्ग देखिए, मेरठ करनाल मार्ग देखिए, मेरठ गढ़ देखिए, मेरठ बिज बुलंदशहर देखिए, ठीक।
हम्म। हम्म।
आर आर टी एस और दोनों रैपिड रेल, वो रैपिड रेल और मेट्रो दोनों मेरठ तक आ चुकी है, पल्लवपुरम तक।
हम्म।
और स-, अ, मैं मानता हूँ आने वाले 5-7 सालों में ये muzaffarnagar तक जाएगी।
हम्म।
तो विकास की दृष्टि
और भी तमाम जैसे मुद्दे हैं, पर्चा लीक का एक बड़ा मुद्दा जिसको विपक्ष उठाता है कि अगर इतनी अच्छी सरकार है तो 9 पेपर कैसे लीक हो जाते हैं, युवाओं के नौकरी का मसला है। आप कह रहे हैं जो किया, जो कहा वो किया, 2 करोड़ रोजगार का वादा था वो तो पूरा नहीं हुआ।
नहीं, वो पकड़े गए हैं और वो सजा मिलेगी उन्हें, माननीय मुख्यमंत्री ने कहा है हमारे, और पकड़ भी लिए गए और कड़ी से कड़ी सजा देंगे।
हम्म।
और उनके पैसे जो भी हैं अभ्यर्थी, शायद उनके पैसे भी वापस हो गए हैं।
अच्छा, खैर उन पे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यूपी में जब उन लोगों ने आंदोलन किया तो लाठियां भी चली थी।
हाँ।
क्या नाम है आपका?
प्रवीण कुमार जी।
प्रवीण जी, क्या लग रहा है जो विपक्ष के मुद्दे हैं, जो विपक्ष मुद्दे बता रहे हैं, जैसे उन्होंने बताया कि BJP का विकास का मुद्दा है, पर्चा लीक का मसला है, रोजगार का मसला है, 2 मुख्यमंत्रियों को गिरफ्तार कर लिया गया है, उसको लेके सवाल खड़े किए जा रहे हैं, इस सबको कैसे देख रहे हैं?
मैं मेरे से ज़्यादा नहीं बोलना चाहता, हमें तो BJP को वोट देनी बस।
कोई कारण तो होगा ना।
भैया विकास कार्य चल रहा है और मोदी जी हैं, मोदी जी और योगी जी।
बालियान जी नहीं है।
अरे जब मोदी जी योगी जी तो बालियान जी तो अपना आप ही आ गए।
सवाल तो यही है ना कि आप अपना प्रत्याशी चुन रहे हैं, यहाँ से प्रधानमंत्री चुन रहे हैं।
प्रत्याशी और प्रधानमंत्री दोनों।
नाम तो आप यही ले रहे हैं कि मोदी जी को वोट दे रहे हैं। क्या नाम है आपका?
ब्रह्मपाल नाम।
ब्रह्मपाल जी, क्या लगता है आपको,
बढ़िया लग रहा जी चारों तरफ़ को, पूरा मज़ा आ रहा जी।
मजा आ रही है? किस चीज में?
बस किस चीज़ में एक तो ये सबसे बढ़िया तो होया ये गुंडागर्दी हट गई जी। अन्य यूपी में तो ऐसा था कि हम तक जाने में भी डर लगे था, नाका मूंदने में भी।
हाँ, अच्छा,
और अब तो रात को ऐसे चले जाएंगे बालक भी, कहीं बाहर भी जा रहा अपना आदमी बच्चा भी, तो नो नो कहें भाई आराम से आइए, वैसा कोई दिक्कत ही नहीं है।
हम्म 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 कोई दिक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
और जब तो कहीं दिन भी छिप जाता तो नो कह देते नो को भाई वहीं रुक जाइए, अब नहीं धर्म आने का।
हम्म हम्म
तो ये गुंडागर्दी खत्म हुई, देश के उन्नति हो रही, सब चीज़ की वो हो रहा, तो इससे बढ़िया और क्या हो सके जी।
हाँ हाँ, इससे बढ़िया और क्या हो सकता है, सही बात है।
हाँ जी।
क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
वेदराम महल से, महल
कहाँ से आए हैं? महल से आए हैं। तो इस बार किसको भेज रहे हैं संसद वाले महल में?
महल में बालियान जी को।
बालियान जी को भेज रहे हैं।
जी।
क्यों, क्या किया बालियान जी ने, थोड़ा बताइए।
बालियान जी हर काम को तैयार रहते हैं चौबीस घंटे, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ,
चौबीस घंटे तैयार रहते हैं, जिस काम को कहते हैं करवाते हैं, कोई परेशानी आती है उसको भी देखते हैं, मरने जीने में भी आते हैं, हर काम में फर्स्ट है।
हम्म हम्म अच्छा, आपके क्या मुद्दे हैं? आप तो कार्यकर्ता हैं, आप तो लोगों के बीच में जाएंगे, तो उनसे क्या कहेंगे कि क्यों वोट दिया जाए, क्या काम हुआ है पाँच साल में?
हाँ जी। जी जी। क्योंकि मोदी सरकार जो काम कर रही है वो सही कर रही है,
हाँ,
सब सही कर रही है।
जैसे कुछ सही बताइए।
हाँ, जैसे ये है गुंडागर्दी थी, हमारी माता बेटी बहन बेटी सब थी, उनको कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी जाए कहीं भी आए, किसी टाइम जाए, कोई दिक्कत नहीं है आज लोग, जब से भाजपा सरकार आई है, मोदी सरकार।
हाँ हाँ, हम्म हम्म आपको एक आंकड़ा बताऊं, अभी एनसीआरबी की एक रिपोर्ट आई, उसमें कहा गया कि Uttar Pradesh महिलाओं पे अपराध के मामले में नंबर एक पर है पूरे भारत में।
जी।
अब क्या लगता है, सही बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं?
गलत है।
गलत है।
हाँ जी गलत।
सरकार ने ये रिपोर्ट जारी की है, सरकार गलत है, सरकार गलत है।
नहीं गलत है। हाँ सरकार।
और तमाम कार्यकर्ता हैं हमारे साथ, उनसे भी बात करेंगे। क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं आप?
मनोज कुमार महल से।
आप भी महल से आए हैं।
जी।
क्या लग रहा है मनोज जी,
बहुत बढ़िया अच्छा रुझान चल रहा है बालियान जी का।
माहौल बढ़िया है?
हाँ, माहौल बढ़िया है, बिल्कुल मंदिर बन गया है, मंदिर का दर्शन भी दर्शन भी कर आए मंदिर के।
मंदिर अंदिर बनी गया है, तीन सौ सत्तर भी हटी, दर्शन भी कराए हैं, तो फिर अब वोट भाजपा को ही जाएगा।
हाँ जी, बिल्कुल भाजपा को देंगे।
तो मोदी जी तो कह रहे हैं हम धर्म के नाम पे वोट नहीं मांग रहे, हम काम के नाम पे मांग रहे हैं।
नहीं, ऐसे धर्म नहीं, काम भी कर रहे हैं, सबसे बड़ा काम है
हाँ, अच्छा, जैसे मैं पूछूं मोदी जी के कोई पांच बड़े काम बताइए, तीन सौ सत्तर और राम मंदिर को छोड़ करके।
जी। सबसे बड़ी बात तो है अमन चैन।
पहले नहीं था।
नहीं, पहले इतना नहीं था, गुंडागर्दी थी, किसी के पशु खुल रहे थे। एक सर्दी का सीजन,
पशु वाली बात बड़ी जबरदस्त की आपने। मैं अभी गांव में घूम रहा था।
सर्दी का सीजन आ जाता है, मेरे खुद दो पशु मेरे खुले हैं जो अंदर मकान में से खुले हैं।
हाँ, हम्म
सर्दी का मौसम आया, दो पशु मेरे खुले, कभी उस हफ्ते पता लग रहा कि दो पशु वहाँ से खुल गए।
हम्म आपके पशु खुले, कोई कार्रवाई हुई?
हाँ जी, कोई कुछ कोई कार्रवाई नहीं हुई।
इस सरकार में कोई कार्रवाई नहीं हुई।
नहीं, हमारा एक बैल काट दिया गया गांव के बराबर में, मोमडनो गांव था, उसमें कोई कार्रवाई नहीं करी।
हम्म हम्म।
अखिलेश सरकार, अखिलेश की सरकार थी उस टाइम पे।
हम्म, आपने देखा बैल किसने काटा?
हाँ, बैल काटा, मुद्दा मिला, बिल्कुल साबुत मिला, खेत में पड़ा हुआ मिला बैल, उसके जो अवशेष मिले।
हम्म। अच्छा ये बताइए, जो गांव में किसानों से मैं मिला, ये कह रहे थे कि जो आवारा पशु हैं ये उनके खेत चर जा रहे हैं, ये बड़ी समस्या है।
जी नहीं, आवारा पशु, आवारा पशु भी तो हम तुम हम ही छोड़ रहे हैं।
आप नहीं, मतलब मैं पूछ रहा हूँ क्या ये सच में समस्या है ऐसी?
समस्या है, लेकिन कर तो हम ही रहे समस्या को, उसको छोड़ तो हम ही रहे हैं।
हाँ।
सरकार थोड़ी कह रही कि तुम ये छोड़ो, पशु भी तो हमारे ही है।
गौशाला है यहाँ पे?
गौशाला है Muzaffarnagar में भी है, मवाना में भी है।
कहाँ पर होगी?
आज एक गौशाला में बछड़ा छोड़ कर मवाना में।
अच्छा, ग्यारह सौ रुपये मिलते हैं
हाँ जी, ग्यारह सौ रुपये में
रसीद कटी वहाँ पे, रसीद काटते।
बछड़ा छोड़ने का, ग्यारह सौ रुपया मिलता है?
नहीं मिलता, नहीं रसीद देगा,
हाँ, नहीं नहीं देना पड़ता है।
देना पड़ता है।
देना पड़ता है गौशाला में।
क्या बात है। अच्छा मुझे पांच काम गिनवा दीजिए फिर मैं इस बात को खत्म हूँ।
पांच गाँव है, एक तो सबसे जो है उज्ज्वला है, गैस ये मिला हुआ है।
उज्ज्वला।
दो
अच्छा, इसके भी दाम बढ़े थे फिर कम कर दिए गए।
फिर कम कर दिए गए।
ये सब लोग कहते हैं, एक बात मजेदार बात बताइए, चुनाव से पहले सौ रुपया कम हुआ, बाकी पाँच साल नहीं हुआ, ये सही चीज है कि गलत?
जी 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 नहीं जी बिल्कुल सही।
ये कार्यकर्ता होने के नाते नहीं, घर चलाते हैं उस नाते से बताइएगा।
बीच में वो कम हुआ था, फिर बढ़ गया था, फिर कम हुआ, फिर बढ़ गया।
हाँ हाँ, अब चुनाव के बाद फिर बढ़ जाएगा।
नहीं अब फिर अभी बढ़ गया फिलहाल, अभी 805 का था, अब आठ सौ एक हज़ार दस का हो गया फिर।
हाँ, फिर से।
हाँ जी, ये तो जो ठीक क्या है, तो जैसे ऊपर वो होता है ऐसी हो जाता, खर्चे बढ़ जाते हैं।
तो ये ठीक लगता है। हाँ,
अच्छा जी, जब खपत दूसरे जो आयुष्मान कार्ड हो गया, उसमें जो है लाभ मिल रहा है।
अच्छा, उज्ज्वला हो गया एक दूसरा काम। हाँ, उससे लाभ मिल रहा है। अच्छा, और तीसरा
हाँ जी, तीसरा जो है सम्मान निधि योजना होगी, किसानों को दो हज़ार रुपये मिलते हैं तीन तीन महीने में मिलते हैं, मुझे मिलते हैं।
मिलते हैं आपको, मिलते हैं, बहुत अच्छी बात है। और कुछ बताइए।
हाँ।
चौथा।
चौथा आवास, आवास मिले, बिजली अट्ठारह घंटे आती है, नाइट की बिजली ख़त्म है, रात को परेशान होता था किसान, पानी पर जा रहा, किसी का मर्डर हो गया, किसी से लूटपाट हो गई, वो नहीं है।
हम्म हम्म
अब दिन दिन में भराई करो अपनी, अपना घर आप आराम से सो।
हम्म हर गांव में जल,
अच्छा जी,
हर गांव में टंकी लगवा दी गई है, पानी की टंकी लगी है, स्वच्छ स्वच्छ पानी पीने के लिए, एकदम आरा वाला बढ़िया पानी एकदम।
पानी की टंकी लग गई है और पानी आ रहा है एकदम आरओ वाला,
आर ओ भी फेल है उसके आगे।
आरओ भी फेल है, लेकिन कैंट आरओ का ऐड तो हेमा मालिनी करती हैं आपकी पार्टी में।
जी हाँ जी, हेमा मालिनी करती है, वो तो फिल्टर चौक हो जाते हैं, सब पास ही पानी आता है।
अच्छा
हाँ जी, इसका कोई फिल्टर चौक नहीं होने का इसका। हाँ।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम इंद्रजीत है और मैं वैसे तो मेरठ हापुड़ लोकसभा क्षेत्र का निवासी हूँ, पर यहाँ मेरे बड़े भाई भंवर सिंह तोमर जो राज्यसभा सांसद विजयपाल सिंह तोमर के छोटे भाई हैं, आज उनके साथ मेरा आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, तो उसी वजह से मैं यहाँ बैठा हूँ।
हाँ इंद्रजीत जी, आप कहाँ से आए हैं? अच्छा, हाँ जी। हम्म
वो अंदर बैठक चल रही है, वहाँ पर व्यस्त है वो थोड़ा।
हम्म अच्छा, आपको क्या लगता है कि क्या मुद्दे हैं इस बार? क्योंकि अ, रोष भी है, अगर देखें दस साल से सरकार, एक एंटी इनकम्बेंसी नाम की चीज़ होती है कि दस साल से अ, नौ भर्तियां रद्द हो गई, पेपर लीक हुए, युवा नाराज़ हैं। उसके साथ साथ जैसे जो वादे थे, प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि हम पेट्रोल और डीजल के दाम पचास साठ पे ला देंगे, ऐसा कहा था उन्होंने, नहीं हुआ। गैस पर भी उन्होंने यही कहा था कि हम दाम कम कर देंगे, काला धन वापस लाने की बात की थी, पंद्रह लाख देने की बात की थी, दो करोड़ रोजगार की बात हुई थी, वो सब नहीं हुआ। तो ये जो सब नहीं हुआ है, इससे लोग नाराज नहीं होंगे क्या?
देखिए, सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर हम पेट्रोल डीजल के दाम के चक्कर में ही लगे रहेंगे तो जो इतना बड़ा विकास हुआ है, जो इतना बड़ा जो सड़कों का जाल बिछा है, ये कैसे बिछेगा?
देखिए, कुछ ना कुछ तो त्याग हमें भी मोदी जी के साथ, योगी जी के साथ करना पड़ेगा।
सड़क का तो टोल टैक्स दे रहे हैं ना, उसका पेट्रोल डीजल से क्या लेना देना है?
और भी कार्य हैं जो विकास की तरक्की के लिए कर रहे हैं और उसमें भी काफ़ी जो टैक्स हम लोग देंगे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स के रूप में, वही तो हमारे विकास में लगेगा। वो कोई अपनी जेब से थोड़ी लेके आएंगे मुख्यमंत्री जी या माननीय प्रधानमंत्री जी। तो इसलिए हमें भी उनके साथ कंधे से कंधा मिलाने का अवसर है। जो उन्होंने 2014 से जो कार्य किए, अच्छे अच्छे कार्य किए विकास की दृष्टि से भी, सामाजिक दृष्टि से भी, तो उसमें हमें उनका पूरा पूरा सहयोग करना चाहिए।
दो सौ रुपये हो जाए पेट्रोल तो भी कोई दिक्कत है?
कोई दिक्कत नहीं है, आज 200 की जगह 250 भी हो जाए तो भी हम लेने को तैयार हैं, लेना भी चाहिए। अगर देश का, राष्ट्र का विकास हो रहा है तो हमें ये कार्य हमेशा करना चाहिए। वैसे तो आने वाले टाइम में मैं समझता हूँ पेट्रोल का जो सिस्टम है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा, जैसे कि हमारी इलेक्ट्रॉनिक कार्स वगैरह आ रही है, उस और भी आ, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो आ, बहुत अच्छी योजनाएं चालू करने वाले हैं, उसका भी हमें लाभ मिलने वाला है आने वाले टाइम में।
तो ये तमाम लोग भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे जिन्होंने अपने मुद्दों को बताया कि क्यों भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया जाए, क्या विकास के काम हुए और जो काम नहीं हो पाए हैं उनके पीछे की क्या वजह थी। ये तमाम अपडेट्स आपको Molitics पे लगातार मिलती रहेंगी, इसलिए आप Molitics से जुड़े रहिए। आप जहां से भी देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस चुनाव यात्रा की सारी अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।